मेरा पूरा सदन से मानेवर निवेधन है कि जो मोई विदेख लेकर आये हूं इसको पारिफ किया। श्री अमिच्छा तु रिप्लाई दिस्केशन दन्यवाद सभापती महोदै आज जो बिल लेकर मैं इस महान सदन के सामने उपस्थित हुआ हूं वो बिल के चर्चा में डॉक्टर अभिशेक मनु सिंगवी से लेकर स्रीमान आठवले जी तक 34 सन्मानिय सदस्यों ने अपने अपने विचार रखे। इसके चर्चा के समय सभी ने अपनी अपनी समझ के हिसाब से पक्स और विपक्स दोनों में विचार रखे। मने सभापती महोद है। मैं आपके माध्यम से पूरे सधन को आस्वस्त करना चाहता हूं कि बिल का उद्देश केवल और केवल दिल्ली में सुचारू रुप से भ्रष्टाचार विहिन और लोकावी मुख शासन हो गोग। अब किसी को भ्रष्टाचार विहिन और लोकावी मुख शासन में विरोध है तो इसका तो मेरे पास कोई जवाब नहीं है। मगर मैं इतना जरूर आस्वस्त करना चाहता हूं कि बिल के एक भी प्रावधान से, एक भी प्रावधान से मानेवर, पहले जो वियोस्ता थी, जब इस देश में कॉंग्रेस की सरकार थी, वो वियोस्ता में किंचित मात्र भी परिवर्तन नहीं हो रहा है। मानेवर, मैं आज जो भील लेकर आपके सामने उपस्तित हुआ हूँ, वो महमहीम राष्ट्रपती जी के 19 मई 2023 को राष्ट्रिय राजदानिक शेत्र दिल्ली में सेवाओ के प्रसाशन और प्रभंधन से जुडे अध्यादेश, जो उन्होंने प्रख्यापित किया था, वो अध्यादेश से बनी हुई व्यवस्ता किस्तान पर वीदी द्वारा बनाने, बनी हुई व्यवस्ता को प्रस्तापित करने के लिए बिल लाए हूँ, ये इसका मूल उद्देश है, मैं सारी बातों का डिटेल जवाब दूँगा, कि बिल क्यों लाना पड़ा, अध्यादे किसी भी एंगल से, किसी भी तरह से इसको वायोलेट नहीं करता है, इस सारी चीजों का मैं जरूर जवाब दूँगा, मन्यमोहदय, चुकि इतनी लंबी चर्चाई सदन ने करी है, मैं दिल्ली की स्थिती को थोड़े सब्दों में जरूर सदन के स्थामने रखना मन्यवर्द दिल्ली कई मायनों में सभी राज्यों से अलग प्रदेश है, क्योंकि यहां संसद भवन भी है, कई सारे इंस्टिटुशन का स्टेटस एंजोई करने वाली समवेधानिक हस्तिया यहां विराजमान होती है, सुप्रिम कौट है, एमबेसीज यहां है, और बार दुनिया भर के राश्ट्रा द्यक्स यहां पर चर्चा करने के लिए यहां आते हैं, मन्यवर्द इसलिए दिल्ली को युनियन टेरिटरी बनाया गया है, स्टेट लीश्ट के मुद्दों पर यहां की सरकार को सिमित मात्रा में अधिकार दिये, दिल्ली एक एसेमली के साथ मगर सिमित अधिकारों के साथ युनियन टेरिटरीज हैं, तो आगे पर जिर्सकों भी दिल्ली में चुनाव लड़ना है, इसको दिल्ली के एक कैरेक्टर को समझना चाहिए, मानेवर में जब पंचायत का चुनाव लड़ता हूँ और पार्लामेंट के अधिकारों की मांग करता हूँ, तो इस समवेधानी ग्रूप से पूरे नहीं हो सकता है। अंसत का चुनाव लड़ना पड़ता है, दिल्ली के MLA का चुनाव से नहीं हो लड़ना पड़ता है। मानने अध्यक्स महोद है, दिल्ली के सासन का इतियास भी मैं जरा बताना चाहता हूँ, सतंतता पुर्वभी दिल्ली कई सालों से किसी न किसी प्रकार से देश का सत्ता का केंदर रह, राजधानी रहूँ, नदिक के भुतकाल में चले जाईए, तो 1911 में दिल्ली तैसिल और महरोली थाना ये दोनों को अलग करकर राजधानी बनाया गया। बाद में वर्ष 19, 1919 और 1935 के अधिनियमों में उस वक्त की बिटिश सरकार ने दिल्ली को चीप कमिशनर प्रोविन्स माना। स्वतंत्रता के समय के जब सम्विधान बनने की प्रक्रिया हुई, उस वक्त दिल्ली के स्टेटस के बारे में पट्टाभी सितारमया और बाबा साहिब आमबेडिकर की एक कमिटी बनी और ड्राप्टिंग कमिटी ने दिल्ली की स्थीतिके और लेकर विश्त्रूत विचार रिमर्स किया, मान्य सभाबती महोदय, पट्टाभी सितारमया समिती ने दिल्ली को लगबग राज्यस्तर का दर्जा देने की सिफारिस की थी, उसी कमिटी के चर्चा के वक्त, पंडित नहरू, सरदार पटेल, सी राजगोपलाचारी, डॉक्टर राजेंदर प्रसाद और स्वहम डॉक्टर आमबेडकर जैसे नेताओं ने इसका अलग अलग तर्क देकर विरोध किया था, मनेवर उन्नी सो उन्चास में समविदान के अंतिम मसोदे के साथ समविदान सभा के अध्यक्स को बेजी गई डॉक्टर आमबेडकर की रिपोर्ट का मैं पेराप पढ़न चाहता हूं। जहां तक दिल्ली का सवाल है, हमें ऐसा लगता है कि भारत के राजदानी के रुक में सायद ही किसी स्थानिय प्रसासन के आधिन डिल्ली को रखा जा सकता है। संयुक्त राज्य अमेरिका में संसद राजदानी के सबन में पूर्ण विदाई सक्ति का अधिकार रखती है उस्ट्रेलिया में भी ऐसा है आगे अंबेड करकी रिपोर्ट कहती है किसी विशेक शेत्र के मामले में क्या किया जाना है ये राश्ट्रपती अपने आदेश धारित करेंगे निसंदे वह अन्य मामलों की तरह इसमें भी जिम्मेदार मंत्रियों की सलापर क्याबन करेंगे यदि वह चाहे तो दिल्ली में एक उपराजयपाल रख सकते हैं वह आदेश द्वारा एक स्थानिय विदाई का भी बन सकता है और इसके संगठन यम सक्तियो का प्रावधन संसद कर सकती है मनेवर स्रीमान मनोज जी ने कहा कि मैं कोटेशन को पढ़ाता हूँ मनोज जी अगर इसी प्रकार के कोटेशन का इंटर्पिटरेशन आप जे एन्यू में पढ़ाते होगे तो विद्यार्थियों की बूरी इगत होगे कोटेशन का रेफ्रेंस मानेवर कई माइनों में बदलता है मगर भवगोलिक स्तिती और राजदानी का अस्तित्व ये तो आज भी वही है ये जो रिपोर्ट है वो इसलिए दिल्ली को पूनराज्य बनाने के साथ सहमत नहीं थी कि दिल्ली राजदानी क्षित्र है मनोजी जरा समझा दे सदन को कि आज क्या दिल्ली राजदानी नहीं आज दिल्ली की राजदानी का महतो समाप्थ हो चुका है कोटेशन कुछ हैते होते हैं मनोजी जो पूत्वी के अंट तक सत्य सनातन होते हैं बदलते नहीं कुछ कोटेशन ऐसे भी होते हैं मान्यवर स्वतनत्रकार्टा के बाद पार्ट सी स्टेट एक्ट 1951 से दिल्ली को विदानसभा दी गई किन्तु विदानसभा की सक्तियां सिमित एवं संसत के कानून के तहट रखी गई ये भी सोथ समझ कर किया गया वर्स 1956 में राज्यपुनर गठन आयो की सिफारों सिक्वे आदार पर दिल्ली में विदानसभा को भंग कर दिया गया और दिल्ली को संग सासित प्रदेश बना दिया गया लगबक तीन दसक तक मानेवरे व्योस्ता चलती रही सतासी में सरकारिया कमिटी बनी जो बाद में बालकुस्नन कमिटी में परिवर्तित हुई और उसमें 1991 में 69 वा समवेधानिक संसोधन किया जिसमें समवेधान में धारा 249 एए डाली गई और दिल्ली को विशेश दरजा दिया गया मैं इस बात पर पूरे सदन का ध्यान अक्रिष्ट करना चाहता हूँ कि दिल्ली के रेफरंस में समवेधान का जब भी जिक्र करते हैं दिल्ली के सासन को मिले हुए अधिकारों के लिए तब समवेधान में धारा 249 एए को पढ़ना होगा क्योंकि ये विशेश दरा है जो यूटी राजदानीक शेत्र को व्यक्याईत करती है और उसकी सासन सबंदी सभी व्यवस्ताओं को इसमें वर्नीत किया गया है अब इसमें आप यहाँ पर ऐसा भासन करेंगे कि आद दिल्ली की बारी है कल ओरिसा की है अद दिल्ली की बारी है कल आंध्रपदेश की है अद दिल्ली की बारी है कल फलाने राज्य की है कोई संसद सदस्य ऐसी बाते सुनके अपना मत नहीं बढ़लेगा प्रागव जी कि इस प्रक्राव के बढ़लाव किसी राज्य में नहीं हो सकते हैं, यूटी में ही हो सकते हैं, वगर प्रॉब्लेम इसमें राज्य और यूटी का नहीं है, हम है यूटी में चुनाव यूटी के लड़े हैं, और राज्य की पावर एंजोई करनी हैं, इसका प्रॉब्लेम है मानेवर ये प्रोब्लेम का कोई जवाब भारत सरकार के पास नहीं है, दिल्ली की जनता के पास भी नहीं है, ये सदन के पास भी नहीं है, अपनी मानसित्ता को ही बदलना पड़ेगा, सिमीत करना पड़ेगा, सहित करना पड़ेगा, तब जाकर मानेवर इसका रास्ता निकले मान्यवर क्या हुआ बाद में 91 से 2015 तक उपर नीचे कई बार एक दल की सरकाराई कई बार उपक्स की सरकाराई मैं बहुत जिम्मेदारी तक जिम्मेदारी के साथ यहां बताना चाहता हूँ कि इस बिल से जो ट्रांसपर पोस्टिंग के सेवाओं के काम के लिए जो अधिकार का वनन किया गया है यह सारे अधिकार प्रैक्टीस में यही पर वो ही चलते थे इक्यानवे से लेकर 2015 तक मदनलाल खुराना जी मुख्यमंत्री रहे फिर साहिब सिंग भर्मा बने फिर थोड़े समय के लिए स्वर्गिय सुस्मा स्वराज जी बनी फिर थोड़े सिला दिक्सित जी बनी मगर किसी से केंद्र सरकार से जगराण नहीं हुआ किसी को नहीं हुआ कि सब लोग विकास करना चाहते थे सब पावर लेना नहीं चाहते थे मानिवर उस वक्त कई बार कॉंग्रेस की सरकार थी और हमारी सरकार उपर रही कई बार हमारी सरकार नीचे थी उपर कॉंग्रेस की सरकार रही ट्रांसपर पोस्टिंग के लिए कभी जगडा नहीं हुआ उस वक्त यही व्यवस्ता से नेनय होते थे और किसी मुख्यमंत्री को कोई तकलीप नहीं थी मगर 2015 में एक आंदोलन के आधार पर बनी हुई सरकार है और फिर जो बताया कई सदस्यों ने कि केंद्र सरकार पावर हाथ में लेना चाहती है भया केंद्र सर सरकार को पावर हाथ में लेने की जरूरत नहीं है 130 करोड की जनता की कुपा से हमें पावर भारत की जनता में ही दे दिया यह अधिकार हमें भारत की जनता ने दिया और कई राज्यों में पून राज्यों में भारतिये जनता पार्टी की पून बहुमत की सरकार चल रही है क कोई पावर लेने की जरूरत नहीं है यह धील हम लाए हैं पावर केंद्र में लाने के लिए नहीं केंद्र ने दिये हुए पावर पर दिल्ली की यूटी की सरकार अतिक्रमन करती है इसको वैदानिक रुप से रोकने के लिए ये बील लेकर है वान्यवर सब्दों के सुरुंगार से असत्य को सत्य नहीं बनाया जा सकता है लंबिये चौड़े अक्सपोर्ड की डिक्स्नेरी के सुंदर सुंदर अंग्रेजी सब्दों से बोलने से असत्य सत्य नहीं हो जाता है मान्यवर मैं सब को बताना चाहता हूं कि कोई भी इसका विरोध करे अगर सत्य है कि 91 से लेकर 2015 तक यही व्यवस्ता चलती थी इसमें हमने कोई फरक नहीं किय मान्यवर मैं इसलिए बात करना चाहता हूं कि नई व्यवस्ता आई कई सदस्यों ने कहा मैं तब बूलना नहीं चाहता हूं अगर कहा है इसलिए से रिपीट करता हूं कि आरजगता फेलना फेलाने का काम दिल्दी में सुरू होगा है मान्यवर सासन व्यवस्ता के एक फ्र हनन नहीं कर सकता मानेवर कई बार ऐसी व्योस्ता ही मैं बात में बात करूंगा भी चिदंबरम जी खड़े हो गए थे वो होम मिनिस्टर थे तब क्या हुआ था और उन्होंने फाइल पर क्या लिखा है वो भी है मेरे पास मैं बताऊंगा मानेवर परंटु मैं इतना स्पष् किया गया दिल्ली सरकार द्वरा जीसको नलिफाई करने के लिए भारत सरकार ने एक परिपत्र सिवाओं के बारे में इस्यू किया उसको उच्चनायले में चुनोती दी गई उच्चनायले में भारत सरकार के पक्स में फैसला आया फिर सर्वोच नायले की खंड़ पीट को वो डिफर कर दिया गया, 2018 में सर्वोच नयायले की खंड़पित ने एक आगेश दिया जिसका सार है कि मंत्री परिशत की अधिकारों को सर्वोच नयायले ने प्रस्तापीत किया, मानेवर फिर वो डिविजन बेंच के अंदर, दो जजकी बेंच के अंदर गया, वहां सहमती नई बनी और फिर से खंड़पित को डिफर कर दिया गया, और 11 मई को सर्वोच नयायले की खंड़पित ने सिवाओं के मामले में अपना नीनए दिया, ये जो नीनए है मानेवर, इसमें सर्वोच नयायले ने विशाइत ताई किया है, भारतिय संको किवल तिन विशाइव पर पॉलिसी और पॉलिस पब्लिक और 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 लेंड ये तीन विशाइव पर ही कारेकारी अधिकार प्राप्त है, सिवाओं का अधिकार दिल्ली सरकार के पास रहता है, परन्तु उसी जज्जमेंट में ये कहा गया, हाला कि 239AA को कोट करकर कि संसत को दिल्ली राजदानिक क्षेत्र के सभी विशयों पर और किसी भी क्षेत्र पर कानून बनाने का अधिकार है, मान्यवर, अब जो लॉयर होते हैं, वो बातों को बहुत खुबशूरत तरीके से रखने में माहीर होते हैं, एक ही अधिवक्ता, एक बार एक धारा को डिफेंड करता है, तो वो ही दारा का विरोध करता है, मगर हमको तो ऐसी महारत हासिल नहीं, हम तो सारवजनिक जीवन के छोटे कारे करता है, तो जो सच होते हैं, वो बोलते हैं, मैंने अभिसेक मनु सिंगवी जी को ध्यान से सुना, मानेवर उन्होंने कहा, उन्होंने क्या करा, उनको पूरा मालूम ह मैं मानता हूँ मालूम होगा बड़े विद्वान वकील है उन्होंने अनुछे 349AA7A को पड़ा जिसमें लिखा है 249AA7A के तहट संसत को केंद्र सरकार के प्रावधानों को इफेक्ट देने या सप्लिमेंट करने के लिए कानून बनाने का पूरा अधिकारी यह उन्होंने पड़ा लिखा है मैं अब पड़ता हूं 3 क्या है पहले मैं 249AA में दिल्ली के विशे में विशेश प्रावधान किये गए हैं इसके तहत दिल्ली विदानसभा सहीत संगशाथी प्रदिश है मनेवरिश्के 249AA3B के अनूसार दिल्ली के संग राज्यक शेत्र या पूरा राज्यक शेत्र या उसके किसी भी भाग के बारे में उससे समंदित किसी भी विशय पर कानून बनाने का अधिकार, संसत का अधिकार अब मैं विनम्रता से इतना ही पूछना चाहता हूँ कि किसी भी विशय पर आता है इसमें सर्विसिस आती है या नहीं आती है सर्विस विशय है या नहीं और मानेवर और इससे आगे जाकर 249 ए ए 3C के नुसार संसत को संसत को राश्ट्रिय राज़दानी इसेट्र दिल्ली की विधानसभा द्वारा बनाए गए किसी भी कानून को संसोधित करने का उसका स्वरूप बदलने का या उसको निरस्ट करने का भी अधिकार दिया गए पर मान्यवले हम लेकर नहीं आए है कौन लाए आग जो रादनितिक जरुरियात के कारण आप पार्टी की गोदी में बैठी है वो कॉंग्रेश पार्टी ये सम्विदान संसोधन लेकर आए है ये हम लेकर नहीं आए हैं अगर तिली के अधिकारों का किसी ने हनन किया है तिल पीट लगी होगी, बैट जा बैट जो, आपको तकलीफ हुई है, अरे गोधी में बैट दुए है, मानने आग देख जी, मानने आग देख जी, इनको करने में तकलीफ नहीं और सुनने में क्यों तकलीफ होगी है, करके हैं तो सुनना पड़ेगा. मैं फिल से रिबीट करना चाहता हूं. केवल और केवल राग्मितिक स्वार्थ के करन, आप पार्टी का एपिच्वेंट करने के लिए, ये अपने ही लाए हुए कानून का ये विरोग करें। कैसा पार्टी? कि ये अपने हैं लाए हुए वस्तिक स्वार्टी? पार्यूंड नियका इंचा म।ब्या मेडिक स्वार्टी ठीट के लाए हुए म्यट परिपटु जाए बेडने हुए का बसकी तो स्वार्टी का लुए टके लिए-च्रणेश एंचाल हुए'T और उसी लिस्ट के हिसाब से, किसी पारटी किसी के साथ जाने पे, उसकी गोदी में बैठी है। ये word unparliamentary है, कल हम भी बोलेंगे, आप देकरम की मार करते हो, आप देकरम की साथ करते हो, तो आँजे किसकी गोदी में रäठे हैं? हम भी भी जिर्म कालेंगे, कि खौर जीन की गोदी में बैठे हैं, तो देकरम आप कहते हो, तो देकरम मेंटे, यहां पर बहुत सारे सदस्चों ने बड़ी बड़ी दुहाईयां दी संविधान की दुहाईया दी डेमोक्रसी की दुहाईया दी और अदालत के फैसले की सनमान करने की दुहाईया दी मन्यद्ध जी मैं इनको बहुत विनम्रता पुर्वक कहना चाहता हूं मैं सबसे पहले अदालत के फैसले की बात करता हूं अदालत के फैसले की अवमन्ना तब होती है तब अदालत ने किसी भी प्रकार का स्थगन आदेश दिया है इसमें स्थगन आदेश मांगा गया था अदालत ने दिया नहीं दूसरी बात अदालत के फैसले की अवमन्ना तब होती है जब हम अदालत के फैसले के विरुद कोई बिल लेकर आते हैं यहां अदालत ने अपने फैसले में स्वयम कहा है कि दिल्ली संग राज्य के लिए देश की संसद किसी भी प्रकार का तामिन बना सकती है और मान्य अद्यक्जी मैं सर्वोच अदालत के प्रती अती विनम्रता रखते हुए बताता हूं कि कई फैसले यह सोय तो है जो न्याई की कानून की इंटर्पिटिशन करते वक्त अदालत लेती है मगर आज की जन बाउनाओं के अनुरुपों नहीं पाये जाते हैं तो इस आजादी से अब तक धेर सारे धेर सारे इतने उदार्ण है जिसमें संसद ने अदालत के फैसलों को बदलने के लिए कानून लोकर आए मगर इसमें तो एक केस भी नहीं है मानिया अद्यक्जी इस की संसद ने कई बार सम्विधान बढ़ ला अदालत के फैसले की बात छोड़िये अदालत के फैसले को निट्रलाइज करने के लिए कहीं संविधान के पेरेग्राफ जोड़े गए हमाने अद्यक्जी और यह संसद्य परंपरा है जिसको पाला अदालतों ने भी स्विकार किया है और पहला संविधान संसोदन तो तब हुआ जब पालामेंट भी नहीं बनी थी मानने वरे कॉंसिट्योंट एसेमली ने पहला संसोदन पारीद किया था तब से संविधान बढ़लने की प्रक्रिया चली है और मैं आपको बताता हूँ बही हम संविधान में बढ़लाव इमर्जंसी डालने के लिए नहीं लाए है हम संविधान में बढलाव उस वक्त की तत्कालीन राश्ट्रपती की सदस्यता जो चली गई थी इसको पुनर्जिवित करने के लिए नहीं लाए है और इमर्जन्सी डालकर लाखो लाखो डेमोक्रेटिक कार्यकरताओं को जैल में अरे खरगया जी सुनिये मैं धाईरेपुर्वत सुना हूँ कॉंग्रेस को लोगतंत्रा पर बोलने का कोई अधिकाम नहीं है और क्या बात कर दो लोगतंत्रा की था की आईरईए भात भीजियार भात मड़़विय। लिए भात मुंगाता था दो आईरईए, प्रादाने भीशाए, Freshman? भात मांवे history, वह प्रीज चे लागता ह। प्रणीं यहालुख था कि प्रशागे थैजुख एको प्रणीन आजीन थे लो जो थेख़ुख प्रणीन ऑ्युरंगे हैं लिए विदरीधी हैं अभ्रणीन थे जूरीष ते लिडिटी अव्र अधिर टेश्ब लुपर्णीच्टेश अभरोगें व्रुष मानेवर, मैं थोड़ी जल्द बाज में प्रदान मंत्री की जगर राष्ट्रपती बोल गया है, इसलिए मैं थोड़ा फिर से रिपीट करना था हूँ, इस देश के पूर्वा प्रदान मंत्री की सदस्यता बचाने के लिए हम ये भी ले लेकर आए, ये भी संवरिदान की भा आउनाओं को समालने के लिए हम लेकर आए और मानेवर, इमर्जनसी डाली गई, हम तो बहुत छोटे थे उसके ये भीलपरी है, ये भीलपरी है, ये भीलपरी है, वह यादिसकर्स, मानेवर ऐसा है कि जब जब ये लोग बील पर चर्चा कर रहे थे, मुझे डेमोक्रेसी स तो मैं उनको डेमोक्रेसी समझा रहा हूँ कि डेमोक्रेसी क्या है, इमर्जनसी के अंदर मानेवर, तीन लाग से जादा, राद नितिक डलों के बड़े बड़े नेताओं को जैल में डाल दिये गई, जैल में डाल दिये, मानियक धजी, सारे अख़बारों पर, सारे अपने संपाते की को खाली रखना पड़ा, मानियक धजी, यह लोग डेमोक्रासी की बाद करें, यह लोग डेमोक्रासी की बाद करें, मानियक धजी, और जब, मानियक धजी, इन्होंने पूछा, इन्होंने पूछा, कि वह अध्यादेश अपलाए थे, तो बहुत सुन्दर क्रोनलोजी, देश के मत्दाताओं को गुम्राख करने के लिए थे, मानियक धजी, इसका जवाब मुझे देना ही पड़ेगा, फिर से उनकी भावनाय उन्होंने कहा, ग्यारा मई को फैसला आए, और सत्तरा मई को ओडिनन्स लाए गया, और उन्नीस मई को, सुप्रीम कौर्ट को शुप्टी पर जाना था, तब ओडिनन्स को गोशिक किया गया, मानियक देख जी, मैं इसका तो पूरा, क्यूं करना पड़ा है, इसका मुझे देना चाहिए, क्योंकि वीरोध भी दो दर्ज हुए इसी विशे पर, परन्तु मैं उनको ये कहना चाहता हूँ, और एक मुद्र कौन खड़े कर रहे हैं, जिनका पूरा जीवन सुप्रिंग कोट में वकिलात करते करते जाया, उनको ये भी मालूम नहीं है, कि वेकेशन ब खंड प्पीं बना सकते हैं, और स्खण आदेश दे सकते हैं, वेकेशन के बाद क्या हुआ, ओडिनन्स आगा है, वेकेशन के बाद चलेंज किया, चलेंज करकर स्ळगन आदेश मागा, सूपरिंग कौट ने नहीं दिया, आज भी नहीं है, मैं तो बिल लेकर आया हूँ, अब ये क्रोनोलोजी क्या मतलब है, बताइए, मगर यहां चर्चा करकर एक ग्रांटी खड़ी करना, कि हमारे अधिकारों को लेने के लिए लालाईत थे, भाईया, अधिकारों को लेने के लिए लालाईत नहीं थे, हम दिल्ली की जनता के अधिकारों की रक्षा के लिए विए लाषा है इसलिए मान्यवर के जन्धी करना ने में आगे बताता हूं यह जल्दी क्यों करना ने मन्यवर अब मेरी मेरे पास शुनना चाहिए मान्यवर 11.05.23 को यह अध्यादेश आया और यह फैसला है फैसला लगबग लगबग तीन चार बजे के आसपास गोसित हुगा उसके बाद में 5.30 बजे फैसला क्या था मान्यवर फैसला तो यह था कि समविदानी खंड़पिट ने फैंडिंग दिया है यह रेगूलर बेंच के सामने जाएगा रेगूलर बेंच हीरिंग करेगी और बाद में इस पा आदेश पारिद करेगी तब जाकरे फैसला लागू होगा फैसला तो अभी लागू भी नहीं हुआ है मगर जल्दबाजी किसको कहते हैं मैं बताता हूं स्रिमान डागव चड़्डा जी जल्दबा आज को सामको 35 वजे एक नौट सर्कूलेट कर दिया गया कि आज साड़े पांच वजे तक पात्र अधिकारियों की सूटी के साथ जो इस पदपर तैनात हो सके सचीवी सेवाओ के मतलब सेक्रेटरी सर्वीस के लिए एक नौट प्रस्तूत किया गया ट्रांसफर करना भी च कुछना कर दी अभी तो एप्लिकेशन मंगा ही नौट मंगाया है सोश्यल मुडिया पर कह दिया स्री आसीक माधवराव मोरे को बदल दिया गया है कैसे बढ़लोगे बई कैसे बढ़लोगे मन्नेवार और इसके आगे मैं जाना चाहता हूं इसके बाद सतर्ता विभाग वि रिपर्ट न करिए, उनको डा्रिक रिपोट करे। अब जो ऐडनी स्ट्रेशन मुझे समझाते थे, मैं उनको समझाना चाहता हूं डायरेक जोइंट डायरेक्टर लेवल का ओफीसर सीधा मंत्री को रिपोर्ट करे। ऐसा कैसे हो सकता है बेडिक कैसे हो सकता है आदेश दे दिया तेरा तारिक को कि मैन्यूल के पेरा 2.22 के उल्यंगन किया जिसमें विजिलेंच सेटप के कारेबल CVO के परामर्स से संगठन के प्रमुक संगठन में प्रभावी सर्तक्ता प्रबंदन के लिए ये कारेबल तैनाज करने के निर्देश बनाने के लिए सूच ना कर देए अब मुझे ये समध नहीं आता है अभी तो समविधनिक खंडपिट ने खंडपिट को आदेश बिजा है इंटरपिटेशन बिजा है इस पर खंडपिट ने दो जज़ों की खंडपिट ने सुनवाई करने है और फिर जज्जमेंट देना है यहां पुरा इंप कर दिया मगर विश्व में कोई भी विज्ञान करनी हमें कोई भी चीज अकारण नहीं होती है यह विजिलेंस विभाग को ही क्यों टार्गेट बना गया ट्रांसपोर्ट को नहीं बना गया सफाई को नहीं बना गया जल बॉड को नहीं बना गया जल विभाग को नहीं बना गया मान्यवर road and building को नहीं बनाया गया social welfare को नहीं बनाया ये सारे सासंद के साथ थुड़े हुई नहीं है क्या ये किसी में जल्दी नहीं हुई उन्ग अब मैं इस कारण बताना चाहता हूं कि सदन में vigilance में क्यों जल्दी हुई मानेवर इसके अंदर आपकारी घोटाले की सराब घोटाले की फाइल इसलिए इसलिए मानेवर आधी राग को Vigilance Department खोल कर फाइलों की हेरा फेरी करने की फरियाद बिल्ली पुलिस को मिली है मानेवर मानेवर केशव राव जे कहते थे हम तो ना इनके साथ है ना उनके साथ है ना आप से जुड़ाव है ना उनसे जुड़ाव है बीरेस वालों का भी इस सराब गोटाले के साथ आप पार्टी के साथ जुड़ाव है इसलिए आप वहां देठे हो मानने वर एक फाइल थी आप कारी गुटाले वाली दूसरी फाइल थी एक यहाँ पर सीष महल बना है मानने वर बहुत बड़ा सीष महल हमने हमने सागल हो गया है अभी मैं आगे तो बोला है न? और अभी मैं आगे तो दोला ही जाएग तक मुआ है what is your objection? what is the problem? for sake of objection, you are raising objection अभी पाइल हो गया है no, you just want to hold the floor sorry, sorry, please let us not make issue of non-issues 258, 258 take your seat sit down take your seat टेक और से प्लीज टेक और सिट टेक और टेक और सिट ऑन्रेबल मिनिस्टर मानेवर मैं कहता हूं सी स्माहिल में क्या अससा संसदिय है चर्चा करे जरा खड़े ओकर वैसा ही व्यवद्दान करने के लिए खड़े हो जाते हैं जरा समझाईए मानेवर मेरा मीरेडन है और अससाल कि याँ इसमें की चर्चा की जाए आं पर styla एक प्लेड़े टेक यह की रखारी मोगािवनाः में धाप देज्ट सिर्फानी जा से करेंगी है सक्षारी रубक्त compare फि ह्या है मिश्धों अख्मों था का प्र provinces ट्रेख कॉर बा पर दो चानों ने किया लियुक एलेगोंट रुप जा दीटेफलाश का मैंन गाया है आपने पिछली बार भी इस विशे के उपर बड़ी गंबीर्था बताई थी के जो टीटरिक्स करने का सिलसिला इस सदन भे, तो मनने सवह से कनते हैं, अगर शीषपेल के ओपर चर्चा करने का ने कमा भी की अभी शीषपेल के ओपर चर्चा करने क्यों हैं, होजायच छीष मैल के बुरी चाटा जो योजफ छीषमैल के अभक्रे करेख नहीं है one, one second, sorry sir, one second. sorry sorry please हुआ एपनार्वामेंबस, एक प्रहु कि इस्तुम मेड्सान आपे राजिगाता है। यहनिए मानुश मुदेशच मेडिना दिर्टीविर्फ ग्रॉट लिए एगान। इन आपकते दिखा इसकान धिकान को सुने कि तरेक है। I urge the House, I urge the Honorable Members, we have been decorated during the whole day, don't act on a plan, let us believe in decorum, Honorable Home Minister, Honorable Home Minister, Honorable Home Minister. 2020 में मुख्यमंत्री के नए बंगले पर खर्च हुए अवेदिक खर्चे के लिए और आबंटीत की गई रासी से 6 गुना ज्यादा खर्चे के लिए जांच की फाइल भी उसी के अंदर थी, मान्य अध्यक्जी, मान्य सुप्रीम कोट ने एक ओर्डर दिया था कि अपनी पार् गिजांदी के प्रचार के लिए डिली सरकार का जो खर्च हुआ है, वो खर्च दिली सरकार से नहीं, आप पार्टी से वसुल कर दिली सरकार के खजाने में डाला जाए लदी इसकी जांच भी यही विजिलांस डिपार्टमेंट नहीं है, मानेवर इन्हों ने दिल्ली सरकार के पास लॉए न ओर नहीं है, इसका मतलब पुलिस नहीं है, इसलिए वहाँ इंटेलिजन्स डिपार्टमेंट नहीं हो सकता है, मगर उन्होंने एक फिडबेक उनिट बना है, और फिडबेक उनिट से राजनितिक जानके आरिया इखटा करना सुरू करी मानेवर, इसके खिलाब भी एक जांच चली और एक जांच की फाइल भी विजिलांस डिपार्टमेंट नहीं है, मानेवर बीएस, इस और बीवाई पी देना है, फिर भी दोजार करोड का उनको पेमेंट कर दिया गया, इसकी भी जांच चल रही है, वो जांच की फाइल भी इसी विजिलांस डिपार्टमेंट में थी, मानेवर और ये आदी रात को जो कागज इधर उधर पोरने का प्रयास किया गया, वो ही इमर्जन्सी थी, चिद्धमरम साब को साइद मालिम नहीं था, इसलिए पूर्टे थे कि क्या इमर्जन्सी थी, तो भई ये इमर्जन्सी थी, और मानेवर अगर ये न करते, तो सारे गोटालों की फाइलों को घूम करने का एक नया गोटाला रजिस्टर करने, और इसलिए इमीजेटली ओड ओडिनस लाना पड़ा, जो सम्विदान सम्मत है, सम्विदान में ओडिनस की व्यक्या और अधिकार ऐसे सितियों के लिए ही दिये गए हैं, और सब को मालूम है, जब ओडिनस लेकर आते हो, तो छे मा के अंदर या सबसे पहले सदन के अंदर, जो सदन जब मिलेगा, तब स सदन के सामने रखना पड़ता है, तो आज मैं लेकर आया हूं, अब इसमें घ्यर सम्विदानी क्या है बही बताओ तो, इतने सारी पांच गंटे से चिलाट चिलाट करते हैं, इसमें घ्यर सम्विदानी क्या है? इसमें घ्यर सम्विदानी क्या है? खर्गे साब की बात सही है, माननेवर अब इविदान सभा के अधिकारों की बात करते हैं, हम सब इस अन्मानिय सदन के सदस्य हैं, सदसन जब राष्टपती महुदया आहूत करती है, बाद में इसका सवत्रा आवसान होता है, इसम्विदान की एक बनाई हुई सदन को चला रहताने की कारे रिती है, इस पूरे देयस में एक ही ऐसेमली है, जिसका सत्रा आवसान ही नहीं हुआ, ना, सत्रादान होता ही नहीं है, स्पीकर साथ सदन को मुलत्वी करते हैं और फिर जब बोलाना है रादनीतिक भाषन करना है तब सदन को बुला कर तिन गंटे चला कर फिर से बन कर दो दिल्ली एसेमली ऐसी है जिसका आद तक सत्रह उजानी नहीं हुआ है मानने होई आप मुझे बता यह ऐसे चल सकता है मानने अध्यक्स जी विधान सभा के रूल्स ऑफ प्रोसीजर और कंड़क्ट ऑफ बिद्नेस 1997 के नियम सत्तर में विधान सभा अध्यक्स को सदन को स्थग करने का अधिकार दिया है यह अधिकार इस तरह से देश के किसी भी एसेमली के स्पीकर ने नहीं उखिलो किया है मैं इसको टिंपड़ी करना नहीं चाहता अगर उचीत है तो कॉंग्रेस पार्टी ने जरूर इसका समर्थन करना चाहिए कि विधान सभा को या संसदों को स् से सन में ही रहेंगे अब से सन में ही रहेंगे तो कानून कैसे बना होगे अब कैबिनेट बुला ही नहीं सकते हो इसलिए क्या स्थिती है समझ यह साब 2020 में सत्र की संख्या कितनी हुई दिल्ली के एक बज़ेट सकते हैं 2020 में कितनी एक बज़ेट सकते हैं 2022 में कितनी बार सदन बुला गया है एक बार बज़ेट सकते हैं 2023 में कितनी बार सदन बुला गया है एक बार बज़ेट सकते हैं उसके अलावे एसमली की जरूरत ही नहीं है इसके अलावे मान्यवर एसम्बली की जरूरत ही नहीं है एक इस तरह से एसम्बली चला रहे हैं मान्यवर कैबिनेट के कैबिनेट के अधिकारी की दिया दुआई दे रहे हैं 2022 में छे कैबिनेट बेठक सिर्फ हुई है एक साल में सिर्फ 6 इसमें से 3 बजेट रिलेटर है और 3 एक बिजली कमपणी को सहायता करने के लिए बुलाई गई बाकि एक भी कैबिनेट बुलाई गई अब आप क्या बहिया कैबिनेट का दुहाई देते हो क्या अधिकार का दुआई देते हो ना कैबिनेट मिलती है ना सदन मिलता है और हमें डेमोक्रेसी पढ़ाते हो वे ऐसा कभी नहीं होता वे यह जो कहते हैं ना कि क्या विशेश हुआ था इसलिए मैं समझाता हूं मान्यवर क्या विशेश मान्यवर IRTS, AIMS, दिल्ली मेट्रो, IIT दिल्ली, UR जैसे धेर सारे योधनाओं का क्लिरंस न मिलने के कारण ये इंस्टिटिशन और ये डेवलोपमेंटल काम दिल्ली की जनता को नहीं मिल पा रहे हैं वो राधनितिक रूप से रोग कर बैठे हैं 5G टेकनोलोजी लाने का रास्ता मोदी जी सुगम करना चाहते थी हमारे अस्विनी भाई बार बार पत्र लिखते हैं 2016 से जगडा चल रहा है मगर इस पर कारवाई नहीं करी और ट्रांसपर्ट पोस्टिंग के लिए इसको इनको सुप्रीम कोट में जाने का समय है मगर 5G टेकनोलोजी को इंस्टॉल करने के लिए जो सहायता चाहिए भारत सरकार को वो करने का समय नहीं है मन्यद्यक जी मैं इसलिए कहता हूं कि कुछ परिस्थितियां ऐसी होती है जीसको अलग द्रश्टी कॉंट से दिखना परता है दिल्ली के अंदर 91 से 2015 तक यही व्य परिस्थिति मन्यद्यक करना चाहता हूं कूछ सदन के सदस्यों ने कहा कि ये बील समविधान सम्मत नहीं है और समविधान के अधिकारों को ये बील कानून के द्वारा समविधान सुधारने का प्रयास है मानिवर में इनका ध्यान दिलाना चाहता हूँ कि अध्यादेश और बिल के अंदर थोड़ा फरक अध्यादेश के अंदर धारा 3A है जो बताती थी कि दिल्ली विधान सभा को एंट्री 41 यानि सेवा मामलों पर कानूम नहीं बना पाएगी यह अध्यादेश के अंदर फिर हम लोगों की राइवी लिंग और लगा कि एकदम वायूलेशन तो नहीं है समईधान का मगर ग्रे इसलिए जो मैं बिल लेकर आया हूं विधेक लेकर आया हूं इसमें धारा 3A को भारत सरकार ने ही हटा लिया है इसलिए वायूलेशन का question does not arise धारा 3A को हमने हटा लिया है अब डिली की विधानसभा को भी सिवा में कानून बनाने का अधिकार है आप बना सकते हो मगर केंद्र का कानून अभी जो बना है इससे contradictory कानून नहीं बना सकते हो इतना ही है मन्यद्यक्सी एक बहुत बड़ी चर्चा चली कि मंत्रियों के अधिकार अपसरों को दे दिये ह कैबिनेट के अंदर अपसर कैबिनेट नोट भीजेंगे तुमानिय अध्यक्सी मैं तो दो सरकारों में रहा हूं गुजरा सरकार में रहा हूं और अभी मोदी जी के नितूतों में भारत सरकार में काम रहा है कभी मैंने एज़ा मिनिस्टर कैबिनेट नोट साइन नहीं किय फाइल साइन की है मगर कैबिनेट नोट तो सेक्रेटर ही भेजते हैं साइद आप लोगों के राज्य में मंत्री की सिगनेचर से जाती है तो मुझे मालूम नहीं है अगर कोई ऐसा दूसरा राज्य है तो भी बताना चाहिए सदन को मान्य दग्जी मैं खंडवार जवाब देना नहीं चाहते है इतना ही कहना चाहता हूं कि 45A 451 को जो उद्वित करकर सब लोग बोल रहे थे इसमें मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि इसमें डिये गए सारे पावदान ट्रांजेक्शन और बिद्नेस रूल 1993 में पहले से मौझूदे 93 से हैं जो कॉंग्रेस पार्टी लेकर आई हैं हम कुछ नाया नहीं लाए हैं मगर वो रूल्स को मानते नहीं थे इसलिए रूल्स को एक्ट का हिस्सा बनाया गया है 93 से रूल्स के हिसाब से दिल्ली चलती है फुल स्टोप कॉमा का फर्क नहीं है साविस में ट्रांजेक्शन और बिद्नेस रूल 1993 जो है जो कॉंग्रेस पार्टी ने बनाये थे उसको ही हम एक्ट में आमेज किये हैं और इसलिए करने पड़े हैं कि कैसी सरकार चुनकर आई जो रूल्स को मानती नहीं है इसलिए एक्ट में डालना पड़ा मनेवर यह सारे अधिकार जो है अधिकारों का बत्वारा है कारिय विभाजन है और कारिय पद्धती है यह सारी कि सारी कॉंग्रेस पार्टी ने बनाई है अगर कॉंग्रेस पार्टी में अंतरात्मा है तो इस बिल का समर्थन करना चाहिए मैं तो आपकी चीज को लेकर खड़ा हुए मगर यह नहीं करेंगे मुझे मालूम है मानेवर क्योंकि उनको घट बंधन बचाना आए उनको गट बंदन बचाना आए मानेवर मानेवर मैं आपको बताना चाहता हूँ यह आप पार्टी का जन्मही कॉंग्रेस का विरोध करकर हूँ लगबग लगबग तीन टन जितनी गाली कॉंग्रेस की सरकार को बोले हूँ और बोलकर सरकार में आए और आज अनधिकरूत अधिकार प्राप्ट करने के लिए कॉंग्रेस का समर्थन ले रहे हैं और कॉंग्रेस वालों को भी ठीक है चलो हमारा घटपन बढ़े हैं भाई मैं बताना चाहता हूँ खड़गे साब जैसे ही आज स्याम को ये बिल खतम हुआ पारित हुआ केजरिवाल जी पलट जाएंगे ठेंगा दिखाएंगे और कुछ नहीं होने वाला क्यों उनका लक्स हम नहीं है उनका लक्स हम नहीं है कॉंग्रेस पार्टी है जरह इनका चुनावी इतियास दिखे उनका लक्साप हो वो आपको नहीं छोडेंगे खेर वो आपको देखना है और मान्या मान्या द्यक्जी ये सारे लोग सिद्धान्तों की मुझे दुवाई दे रहे थे मैं पूछना चाहता हूं त्रिनुबुल कॉंग्रेस और कॉम्मिनिस्ट पार्टी आज एक मंच पर है कि कि सिद्धान के तहत है ज़र बताईये तो मुझे किस सिद्धान के तहत है पूरा जीवन पूरा जीवन एक कृम्मूल कॉंग्रेस पार्टी का जन्म ही कॉम्मिनिस्टों का वीरोध करते हुए हुआ हुआ हूँ कॉंग्रेस पार्टी से वो इसलिया अलग हुए के नर्सीमा राउजी ने कॉम्मिनिस्ट पार्टी से हाथ मिला लिए और आज सत्ता अप्राप्ट करने के लिए वो इनके साथ बेखा एक कॉंग्रेस पार्टी एक कॉंग्रेस पार्टी और कॉम्मिनिस्ट पार्टी केरल में तो UDF, LDF करकर एक दूसरे की जान लेने पर आमादा है और वहाँ इलू-इलू कर रहे हैं। इनके राष्ट्री अध्यक्स ललन सिंग्जी कहते थे मैं पान का बनवारी बन जाओंगा मगर कॉंग्रेस पार्टी के साथ नहीं जाओंगा। मान्यवर यह साथ में क्यों आये हैं। मगर मैं आज बताना चाहता हूं मान्यवर और पांटनस लोगों को जोड़ दो कुछ नहीं होने वाला है। 24 माई में फिर से नरेंद्र मोधी प्रदान में जाओंगा। मान्यवर यह साथ नहीं जाओंगा। मान्यवर श्री संजय राउट ने कहा। मान्यवर श्री संजय राउट ने कहा। यह इंद्र, I know, but, uh, just, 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 take it, take.. Don't get agitated, Sir. We will have a good transactional business. यह पॉइंट फोटो से देखिए हैं जड़ाप मुझे दो मिनिट चांस देजिए देखिए शाह साप उन्होंने ओडिनन्स पे बोल रहे हैं ठीक है लेकिन ओडिनन्स को छोड़के वो हमारे इमर्जंसे से लेकर और अब तक जो आगे दो हजार चोवीश में अरा भाईतों भाई चुप सब का आदे कांग्रेस के हैं इसमें आदे कांग्रेस में इसमें देखिए आप भी सब आप भी आप कि थे तो सर मेरा एकी निमेदन है जीते हैं कि शाह साप अच्छे भाषा में बोलते हैं हिंदी में अच्छा जैसा अंग्रेजी में हावार को उँणों ने बोले कि अच्छे शब्दों में उस ऐसा वैसा ही वो भी हिंदी में बहुत अच्छे तरीके से वेकरण बत हिंदी बोल रहे हैं ठीक है लेकिन क्या बोल रहे है कि दोजार चोवीज के एलेक्षन को वो संदेश दे रहे हैं कि हम जीतेंगे मानने खड़के जी और अपोजिशन के पुरा उन्होंने आप अपोजिशन के टीका टिपड़ी कर रहे हैं आप अपने विशाइब के पोल लिए बन सब्सक्राइब करेंगे जी आप आप डिबेट में करीब करीब पूरे समय रहे हैं पर कुछ समय आप नहीं थे मैं आपको कह सकता हूं कि आप रिकोर्ड को देखिये सभी सदशेगन ने अपने भाशनों के अंदर जो आयाम अपना है उसका रिस्मोंस है ये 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 या इए ये आप वान देखिया प्रॉण में सब्सक्राइब कर देखिया हूं में थ्यान दखता हूं मानेवर मैं खरगे जी का दम्यवाद करता हूँ मानेवर मैं खरगे जी का दम्यवाद करना चाहता हूँ कि इनों ने मुझे सदन की उच्छ परंपराओं का ध्यान दिलाया मैंने सदन की परंपराओं का ध्यान रिखते हुए सटलवे में मेरी बात कही थी परंटु मानेवर मैंने सटलवे में ही करी थी मैंसे जाधा दूर्वा गया था खरगे जी ने पूरा मैंसे डाल दिया इसलिए मैं उनका धन्राद करना चाहता मानेवर संजय राउज जी ने कहा कि मोदी जी विदेश जाते हैं तो उनका सन्मान होता है कोई उनका उतोग्राप मागता है कोई उनको ठूपकर नमन करता है कोई उनसे अपन्मेंट मागता है कोई मोदय जी बॉस कहता है वो वो सन्मान मोदी जी का नहीं है मैं यही कहना चाहता हूँ हमारे मन में कोई मुगलता नहीं है कि यह नरेंद्र मोदी व्यक्ति का सन्मान है यह नरेंद्र मोदी नाम के देश के प्रदानमंत्री का सन्मान मगर इतने सारे देश के राष्ट्रपती, प्रदानमंत्री, राष्ट्राद्यक्स, भारत के प्रदानमंत्री को सन्मान देते हैं, इससे देखकर आप भी जरा देरना चालू करो, तो थोड़ा अच्छा देते हैं। हिक्तियास नहीं है, हिस्सा नहीं है। सुनिये, सुनिये, मगर मैं उनके एक विहवारिक जन्रल नॉलेज पर क्वेस्चन उठाना चाहता हूं, कि जो व्यक्ति का, मतलब इंस्टिटुशन के नाते के था हूं, जो पार्टी का, जन्म ही 1950 में हुआ हो, वो आजादी के आंदो ऑफन लडेंगे। मानेवर, मगर कई ऐसे अमारे फारंडर मेंबर तें सामा प्रसाद मुकर जी से लेकर, कई सारे, आज बंगाल अगर भारत में है, तो सामा प्रसाद मुकर जी के कारण है। और अगर आज कस्मीर भारत में है तो स्यामा प्रसाद भूकर जीके लिए और माननेवर ये कह रहे थे ये नागपूर से इसारा आता है नागपूर से ठीक है भई चलो एक सेकंड के लिए मेरी बात मान लू नागपूर से इसारा आता है आपकी बात को मैं मान लिता हूँ मगर नागपूर तो भारत का इसा है, रस्या या चिन नहीं है, आपकी पार्टी को रस्या और चीन से इसा रा लेती थी, मानेवर यह मुझे क्या कह रहे है, कॉमिनिस्ट पार्टी बात कर रही है, देशबक्ती की, कॉमिनिस्ट पार्टी देशबक्ती की बात कर रही है, माने और चिदंबरम साब ने कहा चिदंबरम साब ने कहा कि दिल्ली के लिए भी बीजेपी का अधिकार नहीं है दिल्ली में बीजेपी की दोनों बार सरकार नहीं हुई है अगर यहीं सिद्धान्थ है तो आपको तो बोलने का ही अधिकार नहीं है आपके तो ना संसत सदस्य है न को माने तो वीपक्स के नेता ने धेर सारों राज्यों के लिए वो बोली नहीं पाएंगे यूपी के लिए नहीं बोल पाएंगे बिहार के लिए नहीं बोल पाएंगे बंगाल के लिए नहीं बोल पाएंगे ओडिसा में नहीं बोल पाएंगे नौर्थ इस्ट में ये सदन य किस तरह से देश के घ्रू मंत्रीआ को रिस्ट्रीक करना चाहते हैं तो भी देश के किसी भी हिस्से के लिए चिंटा करने का मेरा अधिकार है और संभीहान दत्त अधिकार मन्यवर की सब्सक्राइब इतने सिएयर मन्यवर मान्यवर मनिपूर के लिए भी मैंने सदन से पहले ही आपको पत्र लिखा है कि मनिपूर के लिए चर्चा के लिए मैं तयार हूँ आज भी कहता हूँ अभी 11 तारीक बाकी है हमें कुछ छुपाना नहीं है छुपाना आपको है जो चर्चा होने नहीं देते हैं आपको छुपाना है और मैं कहता हूँ मैं कहता हूँ मान्यवर 11 तारिक को चर्चा खडगे जी कह दे मैं कहता हूँ इसी तरह से सुन नहीं पाएंगे मानेवर दिख उनको मालूम है उनको मालूम है के बिजिमेश एरवाइसरी कमीटी समाइटाई करती है मैं अभी देश की जंता के सामने कहता हूँ ग्यारा तारीक को सुन लिया मैंने सुन लिया बैठे बैठे मानेवर मैं सदन के सामने स्पष्टा करना चाह। एक चर्चा एक चर्चा वो 267 के तहट चाह। 267 के तहट चाहते हैं जितमें मत्दान का प्रावदान है मानेवर एक प्रावदान क्यों बना है जब कोई सरकार बजेट के तुरंत बाद अल्पमत में आ जाए और कोई भिलही न लाए तो राज्यसभा में अविश्वास की दर्खास का कोई प्रोविजन नहीं है तो राज्यसभा में वाटिंग के साथ चर्चा हो इसलिए रूल्स लाया गया है यहां तो हम हरोद बिल लेकर आते हैं गिरादो बिल बहुमते ये बिल गिरादो लो ये बिली गिरादो ये बिल गिरादो मानेवर मुझे बताईए देश की जन्ता देख रही है क्या हांसिल है वाटिंग से क्या हांसिल है सवाल आप मनिपूर की स्थिती मनिपूर की चिंता और सरकार ने उठाए गिए कदम पर चर्चा करने चाते हैं या वोटिंग से स्टो अफटेंट करना चाते हैं और वोटिंग से स्टो अफटेंट करनी है तो भी हम ड़ते नहीं है इसी विल में कर लिजिए अभी दूपका दूद और पानी ना कर दारी को ग्यारा तारी को चर्चा के लिए खरगे सब बोल दे मैं सदन में चर्चा के लिए पयार हूं आपको भी मालूम है अभी नहीं हो सकती को अविश्वास का प्रस्ता है आपको मालूम है मान्यवर देश की जंटा सुन ले आठ नो और दस अविश्वास का प्रस्ता है इसलिए मुझे कह रही है कि आठ नो दस में चर्चा करिए कॉंग्रेस पाटी ही लाई है और मैंने सदन के पहले दिन से आपको पत्र लिखा है मान्यवर कि सदन में इतनी भी लंबी चर्चा के लिए मैं तयार हूँ मैं हर बात का जवाब है और मेरा संविधानिक दाईत्वा मगर जब जब लोगसभा में लोगसभा में अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा होती हो तब यह चाते हैं मैं यहां बेठूं मान्यवर इनको अविश्वास प्रस्ता वही लेकर आये है मकर इसकी संवेदानिक महत्व का मालूम नहीं है अविश्वास का प्रस्ता होता है मैं वो सदन का सदस्य हूँ मुझे वहाँ रहना पड़ता है मनेवर और 11 तारिक में क्या बुराई है क्या बुराई है 11 तारिक में क्या बुराई है मनेवर चर्चा से भाग रहे हैं यह चर्चा नहीं चाहते हैं मनेवर होने नहीं देते हैं इसलिए मैं कहता हूं मनेवर कि चर्चा करनी नहीं है और चर्चा करे तब बोल कर भाग जाना है आज अच्छा है कम से कम एकता दिखाने के लिए वाटिंग करने के लिए बैठे हैं चलो वो बहाने से भी बैठ कर सम्विधान के नियमों के हिसाब से संसत के नियमों के हिसाब से चर्चा करी इसके लिए धन्यवाद मेरा पूरा सदन से मनने वर निवेधन है कि जो मोई विदेख लेकर आये हूं इसको पारिख किया